प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर शिवशंकर व्यास, सहायक आचार्य, राजकीय विधि महाविद्यालय बीकानेर। जैसा कि आप सबको पता है कि कल हमारे प्राचार्य महोदय डॉक्टर भगवाना राम जी बिश्नोई ने आप सबसे निवेदन करते हुए बताया था कि वर्तमान परिस्थितियों के चलते महाविद्यालय में नियमित कक्षाओं का लगना अभी आरंभ नहीं हुआ है। तो ऐसे में आप सबके हितार्थ राज्य सरकार के निर्देशों की अनुपालना में महाविद्यालय परिवार अब आपके साथ YouTube channel, e content, assignment, question paper के ज़रिए आप लोगों की क्लासेस लेता रहेगा। नए विद्यार्थी जो सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में आएँगे और वो विद्यार्थी जो मेरे वर्तमान में थर्ड ईयर में हैं, जिनके अभी पेपर होना बाकी है, उन सब के साथ आज हम नए सिरे से शुरुआत कर रहे हैं। हमारा पेपर ड्राफ्टिंग pleading जो एलएलबी थर्ड ईयर में आपका नाइन्थ पेपर है, drafting pleading, conveyancing and moot court trial, हम इस पर अपनी चर्चाएँ शुरू करेंगे नियमित रूप से। जैसे जैसे आपके टाइम टेबल के हिसाब से टर्न आता रहेगा, हम आपके बीच इस सब्जेक्ट पर चर्चा करते रहेंगे। जैसा कि आप सबको पता है, जो हमारे पुराने विद्यार्थी हैं, कि ये पेपर नाइन्थ पेपर है और इसमें भी प्रैक्टिकल होता है। तो इस प्रकार से ये पेपर आपका जो होगा वो रिटर्न 80 नंबर का होगा और 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। 20 नंबर का जो प्रैक्टिकल पेपर होगा उसमें आप एक फ़ाइल बनाएँगे जिसमें मुख्य रूप से हम कॉलेज, जब भी अपनी कॉलेज आरंभ होगी, जल्द से जल्द इस महामारी से हम दूर होकर आप सबके साथ कॉलेज में मिलेंगे, तो दो मूट कोर्टों का मंचन किया जाएगा, सिविल और क्रिमिनल, जो इस पेपर की मुख्य हिस्से होंगे प्रैक्टिकल के लिए। उन दो मूट कोर्टों का इसमें उल्लेख करते हुए हम आगे इसमें किस प्रकार से वाद पत्र की संरचना की जाती है, किस प्रकार से हम डीड का निर्माण करते हैं, इन सब चीज़ों का उस प्रैक्टिकल फाइल में उल्लेख करेंगे। आज इस paper ninth drafting pleading conveyancing and moot court की हम शुरुआत कर रहे हैं। Pleading शब्द आपके सामने आ रहा है, ड्राफ्टिंग pleading. मैं आपको बता दूँ कि ये जो पेपर हम पढ़ रहे हैं ये सीपीसी के साथ जुड़ा हुआ आपका पेपर है। काफ़ी कुछ चीज़ें जो हम सीपीसी में पढ़ते हैं उसी का एक हिस्सा यहाँ पर होंगे, जैसे ऑर्डर छः सात, इनकी चर्चा हमारे यहाँ पर भी होगी। तो सबसे पहले शब्द आता है हमारे सामने अभिवचन या pleading, कहते किसे हैं।
तो सीपीसी सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के आदेश 6 नियम एक में ये बताया गया है कि pleading का मतलब है वाद पत्र और लिखित कथन, दोनों का मिला हुआ रूप ही pleading है। अभिवचन से तात्पर्य है वाद पत्र तथा लिखित कथन दोनों इसमें शामिल माने जाते हैं। तो पढ़ाई करते समय हमें इस बात का ध्यान में रखना होगा कि जहाँ जहाँ मैं आपको बताता जाऊँगा कि जो प्रश्न आपके पेपर के लिए या हम आपको असाइनमेंट देंगे जहाँ आपको उसकी ज़रूरत पड़ेगी, कहाँ प्रश्न बन जाता है, तो आपका जो पेपर का पैटर्न है वहाँ पर यह एक दो नंबर का क्वेश्चन बन चुका है। pleading या अभिवचन से आप क्या समझते हैं, तो आपका जो आंसर होगा वह होगा कि सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 ऑर्डर 6 रूल एक में pleading को परिभाषित किया गया है, डिफाइन किया गया है, और यहाँ उसका मतलब होगा वाद पत्र और लिखित कथन, यानी कि प्लेंट एंड रिटन स्टेटमेंट दोनों चीज़ों को मिलाकर हम इसे अभिवचन कहेंगे। तो ये आपका एक दो नंबर का प्रश्न बन चुका है यहाँ पर। या हम बात करें जब ऑब्जेक्टिव की बात आए, ठीक है ना, जब रिटर्न आप लिखोगे दो नंबर में तब तो आप पूरा लिखोगे कि भाई वाद पत्र और लिखित कथन है, इसे हम अभिवचन या pleading कहते हैं। प्रश्न आपके सामने इस प्रकार भी आ सकता है, अभी ऑब्जेक्टिव जब हम बात करते हैं अभिवचन को परिभाषित किया गया है। अब आपके पास में नीचे ए बी सी डी चार ऑप्शन आपके पास में आ जाएँगे, ठीक है ना। तो कंपटीशन की तैयारी भी साथ में इस तरीके से होती जाएगी। तो चार ऑप्शन होंगे जिसमें जैसे कि हमने अपनी अपनी चर्चा की है, हमारा जो ऑप्शन होगा वो होगा ऑर्डर सिक्स रूल वन, यानी कि ए बी सी डी, जहां कहीं पर भी हमें ये ऑप्शन मिल जाए ऑर्डर सिक्स रूल वन, वो हमारा आंसर होगा। तो दोनों तरीके से मैंने आपको बताया कि हमारा जो प्रश्न होगा, जब दो नंबर का प्रश्न आता है, ठीक है, तो आप लिखोगे वाद पत्र और लिखित कथन ऑर्डर सिक्स रूल वन, और जहां ऑब्जेक्टिव आता है तो आप लिखोगे कि ऑर्डर सिक्स और रूल वन में इसे परिभाषित किया गया है। ये आपकी सीपीसी में बताई गई परिभाषा हो गई। अगर अब इसे पीसी मोगा ने किस रूप में बताने का समझाया, यानी कि हम सामान्य भाषा में इसे समझें तो इसका मतलब होता है कि जब किसी मामले में कोई पक्षकार लिखित रूप में कोई बात कहता है जिससे कि विचारण के समय किन-किन बातों पर विवाद है उसका, उसका प्रकटीकरण करना, यानी कि आप अभिवचन में क्या बताएंगे कि मैं अपना जो पक्ष है, अपना जो मामला है, किन-किन बिंदुओं पर इसे रखना चाहता हूँ।
अभिवचन, जैसा कि आप सबको पता है कि किसी भी बात के दो पक्षकार होते हैं, ठीक है ना? एक वादी हो गया, एक प्रतिवादी हो गया। वादी वाद पत्र के ज़रिए अपनी बात कहेगा और प्रतिवादी लिखित कथन यानी कि रिटर्न स्टेटमेंट के ज़रिए अपनी बात को कहेगा। इसीलिए हमने अभिवचन को किस प्रकार से परिभाषित किया है कि अभिवचन pleading में वाद पत्र और लिखित कथन दोनों शामिल है। वादी अपनी बात वाद पत्र के ज़रिए, प्लेंट के ज़रिए कहेगा और प्रतिवादी अपनी बात रिटर्न स्टेटमेंट के ज़रिए कहेगा। तो एक ये न्यायिक प्रक्रिया है जिसमें दोनों पक्षकार, वादी क्या करेगा, सबसे पहले जो भी उसका मामला है उस बिंदुओं का उल्लेख करते हुए वाद पत्र की संरचना करेगा। आगे चलकर हम एक वाद पत्र की संरचना करते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए या उनमें किन बातों का उल्लेख किया जाना चाहिए, उस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे। यहाँ पर क्या हो रहा है, वादी अपने तथ्यों का प्रकटीकरण कर रहा है कि प्रतिवादी यानी कि जो भी सामने वाली पार्टी एक्स वाई जेड है उसके साथ में उसकी क्या घटनाक्रम हुआ है उसे वह बिंदुवार और तथ्योवार वर्णन करता है। फिर फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ कि दो पक्षकारों के बीच में उधारी का कोई लेन देन हुआ और उन्होंने एक प्रोमिसरी नोट के जरिए अपनी बात रखी, तो एक्स ने वाई को कुछ रुपया उधार दिया, उसमें तय हुआ कि भाई पाँच हज़ार रुपया होगा, उधारी दी जाएगी, ब्याज की दर भी तय हो गई, कितनी ब्याज की दर होगी, कितने समय के लिए दिया जा रहा है और उसका भुगतान किया जाएगा। अब क्या होता है कि प्रतिवादी उस दिए गए ऋण को नकारता है, तो वादी वाद पत्र के जरिए क्या करता है, अपने पक्ष को रखता है। तब वह एक एक बात को बिंदुवार रखता है कि मैंने इस पक्षकार को इतना रुपया उधार दिया, इस तारीख को दिया, ब्याज की दर हमारे बीच में ये तय हुई, समय हमारा ये तय हुआ, जिस समय इसने इसका भुगतान नहीं किया तब मैंने इसे इस पैसे की मांग की, ये कुछ समय के लिए टाल मटोल करता रहा, आज नहीं कल, कल नहीं परसों दूँगा। अंततः इसने उस उधारी के रुपए को चुकाने से इनकार कर दिया। यही वह दिन और दिनांक है जिसके कारण से मुझे कोर्ट में आने का, यानी कि कोर्ट पूछता है कि आपका न्यायालय में आने का कारण क्या बना, कॉज ऑफ एक्शन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आप न्यायालय में। तो वह दिन जिस दिन प्रतिवादी ने उसे इनकार किया वह क्या हो गया, उसका कॉज ऑफ एक्शन बन गया और वह व्यक्ति न्यायालय में आने का कारण लेकर आता है। तो इन सब बातों को वो बिंदुवार लिखेगा। तो ये सारी बातें वो क्या करता है, उसे जानकारी अपनी पर्सनल है, व्यक्तिगत जानकारी के आधार पर बताता है। बाद में वह कानूनी जानकारी के आधार पर यह बताता है कि जिस न्यायालय में मैं मामला लेकर आया हूँ उस मामले को, उस कोर्ट को उस मामले को सुनने का क्षेत्राधिकार है, मैं मर्यादा विधि के अंदर जो समय दिया गया है उस समय अवधि के बीच आ चुका हूँ, यानी कि मेरा मामला जो है लिमिटेशन के अंदर है, टाइम बार्ड नहीं हुआ है, मैंने कोर्ट फीस दे दी है। ये ऐसी चीज़ें होंगी जो वह कानूनी जानकारी के आधार पर उन्हें सत्य होना स्वीकार करेगा और लास्ट में इन सब के सपोर्टिंग में वह एक शपथ पत्र देगा। इस प्रकार जब ये बातें वो कह देगा तो प्रतिवादी पर समन की तामील के जरिए ये उस तक क्या कर दिया जाएगा, वाद पहुंचा दिया जाएगा। नए संशोधन के बाद में ये व्यवस्था कर दी गई है कि जितने प्रतिवादी बनेंगे उतनी ही कॉपी में वादी अपना क्या करेगा, वाद पत्र पेश करेगा। तो प्रतिवादी को वाद की प्रति उसके साथ ही पेश कर दी जाएगी। अब प्रतिवादी क्या करेगा, उन सब बातों का बिंदुवार जवाब देगा। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने जिन जिन बिंदुओं का उल्लेख किया है, यानी कि वादी ने जिन जिन बिंदुओं का उल्लेख किया गया है, प्रतिवादी को हर एक बिंदु का क्रमवार जवाब देना होगा। क्या उसे स्वीकार है या नहीं है, या है तो किस रूप में है और नहीं है तो किस रूप में है। आप उसे गोलमोल जवाब नहीं दे सकते। जैसे उसने लिखा है कि पाँच हज़ार रुपये की लेन देन हुई, तो उसे लिखना पड़ेगा हाँ हुई या नहीं हुई। हुई तो ठीक है, नहीं हुई तो पाँच हज़ार की नहीं, हमारी उधारी चार हज़ार की हुई। बाद में वो उसकी सपोर्टिंग पेश करेगा कि पाँच नहीं सब चार हज़ार की बात हुई थी। क्या इतनी ब्याज की दर तय हुई? हाँ हुई या नहीं हुई। उसने कहा कि मैंने पाँच हज़ार रुपये उधार दिए हैं और आज तक उसने एक रुपया भी चुकाया नहीं है, तो आप क्या करोगे साहब? नहीं, पाँच हज़ार रुपये बकाया नहीं है, उसमें से मैंने दो हज़ार रुपया जमा करवा दिया है और मेरा तीन हज़ार बकाया है। तो आपको हर एक बिंदुवार उसका जवाब देना होगा। इस प्रकार वादी अपना वाद पत्र और प्रतिवादी अपना रिटर्न स्टेटमेंट दोनों न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत कर देंगे। अब न्यायालय उन दोनों द्वारा प्रस्तुत प्लेंट और रिटर्न स्टेटमेंट के आधार पर क्या करेगा, तनकी का निर्माण करेगा। ये उर्दू शब्द है तनकी, यानी कि इश्यूज फ्रेम करना, यानी कि विवाद का जो बिंदु है उस बिंदु या झगड़े की जड़ को तय करने के प्रश्न बनाएगा। क्या वादी पाँच हजार रुपये वसूल करने का हकदार है? क्या प्रतिवादी उसे चुकाने के लिए दायित्वाधीन है? इस प्रकार झगड़े की जड़ को क्या करेगा, न्यायालय तय करेगा और मामले को उन बिंदुओं तक सीमित कर देगा, यानी कि पक्षकारों को अपने इन इन बिंदुओं पर ही क्या करना होगा, जवाब पेश करना होगा। उसके बाद दोनों अपने अपने साक्ष्यों के जरिए उस मामले को सिद्ध करेंगे और न्यायालय निर्णय देंगे। तो इस प्रकार से हमने पहले ये देखने का प्रयास किया कि हमारा जो पेपर अभिवचन जिसकी हमने शुरुआत की है, pleading, इस pleading में हम क्या बताना चाह रहे हैं कि वाद पत्र और लिखित कथन, मैंने एक एग्जाम्पल के जरिए आपको समझाने का प्रयास किया, इन दोनों के मिले हुए रूप को हम क्या कह रहे हैं, pleading कह रहे हैं। और अगली क्लास में जब हम इसकी शुरुआत करेंगे तब हम ये बात करेंगे कि इस pleading जो हम तैयार कर रहे हैं उसके ऑब्जेक्ट्स क्या हैं। आज हमने जो चर्चा की है उस पर हमारा एक प्रश्न इंपॉर्टेंट बन गया है, अभिवचन से क्या अभिप्राय है या अभिवचन को कहाँ परिभाषित किया गया है। कल हम जब चर्चा करेंगे तो हम इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे कि अभिवचन या pleading के ऑब्जेक्ट्स क्या है। Thank you.